श्री शिवाई नमस्तु भी हम दोस्तो 9 माई 2022 को सोमवार की एस्टमी है दोस्तो यह दिन बहुती समय बाद आता है इसलिए हम आपको पहले ही इस दिन का एक उपाय बता देते हैं जिस उपाय को करने से निश्चित ही आपकी कोई भी बड़ी से बड़ी मनुकाम ना होगी व श्री पंडित प्रदीप मिश्चाजी ने अपनी शिवमहापॉरान कता में इस उपाय को बताया है और एक तरीके से बहुत ही फेमस यह उपाय है लोग इस उपाय को करते हैं और उनको फल भी मिलता है उनके मनुकामना भी पूरी होती है तो करना क्या है? इस उपाय को आप 31 हरे मुंग کے दाने लेना है और 31 ही बेल पत्र लेना है और लाल चंदन अपने साथ रख लेना या पीला चंदन जो आपके पास हो वो रख लेना ठीक है शिव जी के मंदर पहुँच जाना 9 माई को सोंवार की 80 मी के दिन ठीक है शिव जी के मंदर पहुंचने के बास सबसे पहले जो आप 31 चावल के दाने लेकर गए हैं यह तूटे नहीं होने चाहिए ठीक है पूरे आखा होने चाहिए 31 चावल शिव जी के मंदर लेकर पहुंचो और सबसे पहले 31 चावल के दाने निकालो और जो शिव जी की जो चौकट होगी जब आप लोग शिव जी के मंदर के अंदर खुस रहे होगी तो आपका जो सीधा हाथ होगा उस सीधे हाथ पर आपको अपनी मनोकामना को करते हुए जिस मनोकामना के लिए आप सुमवार के स्टमी का यह हुपाई कर रहे हैं अपनी वह आप शिव जी के मंदर के अंदर घुसिए अंदर घुसने के बाद अब जो शिवलिंग के सामने जो नंदी बाबा बैठे हुए होते हैं उन नंदी बाबा के ऊपर मतलब ऊपर नहीं जो नंदी बाबा का पैर उठा हुआ होता है आपने देखा होगा एक पैर उठा हुआ होत अब जो 31 बेल पत्र आपके पास बचे हुए है इन 31 बेल पत्र पर एक एक बेल पत्र आप जो भी लाल चंदन या पीले चंदन लेकर गए हैं एक एक बेल पत्र पर एक टी का लगा कर लाल चंदन या पीले चंदन का वो आपको शिवलिंग के ऊपर असुक शुंद्री का जो इस्तान होता है वहाँ पर समर्पित करना है। एक एक बेल पत्र करके समर्पित करना है चंदन लगा और फिर एक बेल पत्र समर्पित करो चंदन लगा और फिर एक बेल पत्र समर्पित करो बेल पत्र को समर्पित ऐसे करना है जो डंडी का मुख रहेगा वो जलधारी की और रहेगा ठीक है और बेल पत्र आपको उल्टी कर के ही समरपित करना है और जब आप लोग यह बेल पत्री समरपित कर रहे हों उसके बाद अपना हाथ जोड़कर भगवान से बिंती कर लेना कि भगवान हमारी है मनुकामना है वो आप पूरी कर दीजिए दोस्तो इस उपाय को करने के बाद अगली सोमवार के स्टमी आने से प स्टो बिया